Welcome to exam Sahpathi. आज के इस वीडियो में हम practice series नाइन के अंतर्गत राजपूत कालीन भारत से कुछ प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला question देखते हैं। तो सबसे पहला question है कि आपका पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो पाल वंश का संस्थापक आप सबको पता होगा, गोपाल, धर्मपाल, देवपाल या फिर विग्रहपाल। तो इसका जो संस्थापक है वो है गोपाल, ठीक है। तो पाल वंश और सेन वंश जो है दो बंगाल में जो है ये स्थापित हुए थे शासन, ठीक है। तो इसमें जो पाल वंश है इसका संस्थापक गोपाल है और देवपाल जो है, देवपाल को पाल वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक जो है माना गया है, ठीक है ना। ये भी आप याद रखना कि देवपाल को पाल वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक माना गया है, ठीक है। question नंबर टू में देखते हैं, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा करवाई गई थी? तो ये भी पाल वंश के समय ही स्थापित करवाया गया था। तो बताइए, कुमारगुप्त प्रथम, धर्मपाल, देवपाल या फिर विग्रहपाल। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका धर्मपाल, ठीक है ना। आप लोग कमेंट करके बताइए कि कुमारगुप्त प्रथम ने जो है कौन से विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी, ठीक है। तो धर्मपाल जो हैं, तो धर्मपाल के जो है ये पाल वंश का शासक था, ये तो आपको पता ही है। और धर्मपाल ने आठवीं शताब्दी में बिहार के भागलपुर में, ये भी आप याद रखना कि जो है ये जो आपका विक्रमशिला विश्वविद्यालय है ये कहाँ पे स्थापित किया गया था, ये भी question पूछा गया है। तो ये बिहार के भागलपुर में स्थापित किया गया है, ठीक है ना। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई और 1203 ईस्वी में बख्तियार खिलजी ने इस विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया था। तो बख्तियार खिलजी ने एक और विश्वविद्यालय को नष्ट किया था, वो भी जो है सेम आंसर है कुमारगुप्त प्रथम ने जिसकी स्थापना कराई थी। तो आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है ना। तो बख्तियार खिलजी ने 1203 ईस्वी में जो है आपके इस विक्रमशिला विश्वविद्यालय को भी नष्ट कर दिया था। निम्नलिखित में से कौन अपने को ब्रह्म क्षत्रिय कहते थे? तो ब्रह्म क्षत्रिय कौन कहता था अपने आप को? पाल कहते थे, सेन कहते थे, प्रतिहार या फिर चौहान। तो इसका जो आंसर होगा वो है सेन, ठीक है ना। तो जो सेन वंश है इसके जो शासक थे वो खुद को क्या कहते थे? वो खुद को कहते थे ब्रह्म क्षत्रिय। और एक चीज़ आप याद रखना, ये लक्ष्मण संवत शुरू किया गया था। तो लक्ष्मण संवत जो है किसने स्टार्ट किया गया था, किसने स्टार्ट किया था? तो वो स्टार्ट किया था सेन वंश के शासक लक्ष्मण सेन ने, ठीक है। तो लक्ष्मण संवत लक्ष्मण सेन के द्वारा ही स्टार्ट हुआ था। अधिकतर आपसे पूछा जाता है कि लक्ष्मण संवत किस वंश के द्वारा स्टार्ट किया गया था, तो वो कौन सा वंश था? सेन वंश, ठीक। तो ये भी आप याद रखना। हम लोग चलते हैं question नंबर फोर की तरफ। तो अगले question में है कि निम्नलिखित में से कौन सी जगह बुंदेलखंड के चंदेलों की राजधानी थी? तो बुंदेलखंड के चंदेलों की राजधानी ये आपको पता ही होगा, महोबा था, खजुराहो, छतरपुर या फिर झांसी। तो ये जो है खजुराहो था, ठीक है ना। तो ये जो है आपका जो चंदेलों की राजधानी क्या थी, तो वो थी खजुराहो।
ठीक। और राजा धंग जो थे उन्होंने ही ये राजधानी को कलिंजर से खजुराहो में स्थानांतरित की थी। ये भी आप याद रखना कि जो है खजुराहो जो है राजधानी को किसने स्थानांतरित किया था कलिंजर से खजुराहो में, तो वो किया था राजा धंग ने, और ये भी चंदेल वंश के ही शासक थे, ठीक है। question नंबर फाइव में आते हैं हम लोग। माउंट आबू के दिलवाड़ा जैन मंदिरों का निर्माण किसने कराया? तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट question है, इसको भी आपको पता होना चाहिए कि दिलवाड़ा के जो जैन मंदिर थे वो उसका जो निर्माण था वो सोलंकी वंश के शासकों ने कराया था। तो सोलंकी वंश के किस शासक ने कराया था? तो वो था आपका भीम, भीमदेव प्रथम, ठीक है ना। तो भीमदेव प्रथम ने जो है दिलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण करवाया था। तो भीमदेव का जो सामंत था वो था विमल शाह, तो उसके द्वारा ही निर्माण किया गया था। या तो आपको ऑप्शन में भीमदेव दिया होगा या फिर जो है सोलंकी वंश या फिर जो है विमल शाह, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप याद रखना कि ये चालुक्य जो है गुजरात के चालुक्य थे, ठीक है ना। वातापी के चालुक्य अलग है, वो दक्षिण भारत के जो है राजाओं में आपको बताया जाएगा, ठीक है ना। ये गुजरात के चालुक्य थे जिनको सोलंकी वंश कहा गया, और इसका भीमदेव राजा था जिसका जो है सामंत था विमल शाह, इसने जो है दिलवाड़ा जैन मंदिरों का निर्माण कराया था। और ये question और भी पूछा जाता है कि दिलवाड़ा के जैन मंदिर किस चीज़ के बने हुए हैं, तो दिलवाड़ा के जैन मंदिर जो है संगमरमर से बने हैं, ठीक है ना। एक question ये भी पूछा जाता है कि किससे बने हैं, तो ये आपके संगमरमर से बने हैं और सोलंकी शासकों ने इसे बनवाया था। ओके, question नंबर सिक्स की ओर आते हैं। दिल्ली शहर का निर्माण किसने कराया था? तो ये भी एक question है आपका, अच्छा question है कि दिल्ली शहर का निर्माण किसने कराया था, महेंद्रपाल, अनंगपाल, धर्मपाल या फिर जयपाल। तो इसकी जो स्थापना की थी दिल्ली शहर की, ये किया था अनंगपाल ने। और ये किस वंश का शासक था? तो ये जो है तोमर डायनेस्टी का शासक था, ठीक है ना, तोमर वंश का। तो ये भी आप याद रखना कि दिल्ली की स्थापना किसने की थी, तोमर वंश के शासक अनंगपाल ने की थी, ठीक है। अब अगला question देखते हैं कि, और अधिकतर question पूछा जाता है कि किस वंश के शासकों ने दिल्ली शहर की स्थापना की, तो तोमर वंश आप याद रखना जरूर। खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया, ठीक है। तो ये जो है आपको अलग-अलग जगह पे अलग-अलग इसका ऑप्शन आप, आंसर आपको मिल सकता है, लेकिन जो question जो है यूपी, यूपी के ही एग्जाम में पूछा गया था, यूपी के टीचिंग एग्जाम में, उसमें जो आंसर दिया था मैं आप, आपको वो बता रहा हूँ, जो कि है क्या है, विद्याधर, ठीक है ना। तो इसको आप ध्यान रखना कि ये आपके यूपी के एग्जाम में पूछा गया था question और इसका आंसर जो है बोर्ड ने विद्याधर माना था, तो आप इसको याद रखेंगे। खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर विद्याधर के द्वारा बनवाया गया था, ठीक है। अब आगे देखिए, कहीं कहीं आपको धंगदेव मिलेगा, कहीं एक और राजा का नाम मिलता है। अगला जो है इसमें देखिए, इसका डिटेल देखिए आप कि मध्य मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में खजुराहो समूह के मंदिरों में, अभी एक question आपसे पूछा जाता है कि खजुराहो समूह के मंदिर जो है मध्य प्रदेश के किस जिले में मिलते हैं, तो आप याद रखना कि छतरपुर जिले में है, ठीक है ना। उसके अलावा ये जो मंदिरों का समूह है वहाँ पे, और इसमें जो सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा मंदिर है वही है आपका कंदरिया महादेव मंदिर, ठीक है ना। जो सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा मंदिर है खजुराहो समूह में वो है कंदरिया महादेव मंदिर, और इसका निर्माण चंदेल शासक विद्याधर के शासनकाल में हुआ था, ठीक है। तो ये आप याद रखना इसका आंसर।
अब देखिए question नंबर एट में आइए। एट में आपको राष्ट्रकूट, प्रतिहार एवं पाल त्रिपक्षीय संघर्ष का केंद्रीय शहर कौन था? तो कन्नौज के लिए ये जो है युद्ध होता था, ठीक है ना। ये कन्नौज जो है, कन्नौज के लिए ये, ये युद्ध जो है त्रिपक्षीय संघर्ष होता था, जिसमें राष्ट्रकूट, प्रतिहार और पाल वंश का जो है संघर्ष लगभग जो है दो दो सौ वर्षों के आसपास तक चला था, ठीक है ना। और देखिए कन्नौज पर अधिकार करने के लिए प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट, ये तीन जो है आपसे ये भी पूछ लेता है कि आपको ये तीनों दे, दे देगा, प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट, एक दूसरा दे देगा, पूछेगा कि त्रिपक्षीय संघर्ष में कौन शामिल नहीं था, ठीक है। तो ये तीनों का नाम भी आपको पता होना चाहिए। इस वंश में त्रिकोणीय संघर्ष संघर्ष प्रारंभ हुआ और त्रिकोणीय संघर्ष प्रारंभ जो है किसने किया था? तो प्रतिहार नरेश वत्सराज ने स्टार्ट किया था। यानी कि ये युद्ध जो है सबसे पहले किसने स्टार्ट किया था? तो प्रतिहार नरेश वत्सराज ने इस युद्ध को स्टार्ट किया था, ठीक है। तो ये भी आप याद रखना। अब अगले देखिए, पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को किस युद्ध में पहली बार पराजित किया? तो पहली बार इन दोनों का युद्ध जानते हो, पहली पहला युद्ध और दूसरा युद्ध इन दोनों का जो हुआ था वो तराइन का युद्ध हुआ था। तराइन का युद्ध कब कब हुआ था? ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। तो पहले युद्ध में तो पृथ्वीराज चौहान जीत गए थे, लेकिन दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान हार गए थे, ठीक है। तो ये आप याद रखना, ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में तराइन का प्रथम युद्ध और इस युद्ध में पृथ्वीराज तृतीय, ये भी आप याद रखना, ये जो पृथ्वीराज चौहान है जिससे जो है मोहम्मद गोरी का तराइन का युद्ध हुआ था, उसको जो है पृथ्वीराज तृतीय या फिर राज पिथौरा भी कहा जाता है, ठीक है, राज पिथौरा, ठीक है, ये भी आप याद रखना कि राज पिथौरा भी इसे ही कहा जाता है। पृथ्वीराज तृतीय भी यही है और पृथ्वीराज चौहान भी है जिसका मोहम्मद गोरी से युद्ध हुआ था, ठीक है। तो ये सब याद रखना आप लोग। अब देखिए question नंबर टेन की ओर चलते हैं। उत्तर राम उत्तर रामचरितम के लेखक कौन थे? तो उत्तर रामचरितम के जो लेखक थे वो कौन थे? वाल्मीकि, तुलसीदास, भवभूति या फिर जयदेव। तो इस तो वाल्मीकि ने रामायण लिखी है, तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी है, उत्तर रामचरितम किसने लिखी है? तो वो लिखी है भवभूति ने, ठीक है ना। तो इसका आंसर आपका भवभूति है। जयदेव आप जानते हैं, जयदेव ने क्या लिखा है? गीत गोविंद। और ये शायद सेन वंश के जो शासक थे लक्ष्मण सेन, जिन्होंने लक्ष्मण संवत की स्टार्ट की थी, उनके दरबार में ये जयदेव रहते थे, ठीक है ना। तो भवभूति, इसके अलावा देखिए भवभूति ने उत्तर रामचरित लिखी है, उसके अलावा इनकी जो है दो और कृतियों को आप याद रखना, महावीर चरितम और मालती माधव, ठीक है। मालती माधव आपके जो है एग्जाम्स में पूछा भी जा चुका है कई बार। तो मालती माधव किसने लिखी है? भवभूति ने लिखी है। और उत्तर रामचरितम इन्होंने लिखी है और महावीर चरितम भी इन्होंने ही लिखी है। question नंबर इलेवन की ओर आते हैं। गोविंद चंद्र गढ़वाल के मंत्री लक्ष्मीधर ने किस ग्रंथ की रचना की थी? तो ये जो गोविंद चंद्र हैं ये गढ़वाल वंश के शासक हैं, ठीक है ना। ये आप याद रखना कि गोविंद चंद्र जो हैं ये गढ़वाल वंश के शासक थे और इनका भी एक मंत्री था। इन ये भी नाम आपसे पूछा जाता है कि गोविंद गोविंद चंद्र के मंत्री का नाम आप बताइए, तो उनका मंत्री जो है लक्ष्मीधर था। ये भी नाम इंपॉर्टेंट है, लक्ष्मीधर। इसने किस ग्रंथ की रचना की? तो इसने जो है नव नवसाहसांक चरित, रामचरित, कृत्य कल्पतरु या फिर कादम्बरी। तो इसका जो ऑप्शन हो, आंसर होगा वो होगा आपका कृत्य कल्पतरु, ठीक है ना। तो गोविंद चंद्र जो है गढ़वाल वंश का शासक था और इसका मंत्री आपसे पूछा जाता है वो लक्ष्मीधर है, ये भी आप याद रखना। और इसकी रचना क्या है? कृत्य कल्पतरु, ठीक है। हम लोग चलते हैं question नंबर ट्वेल्व की तरफ। question नंबर ट्वेल्व में है काव्य मीमांसा के लेखक राजशेखर किसके दरबारी कवि थे? तो ये भी एक जो है, ये भी कई बार पूछा गया है कि राजशेखर जो हैं ये किसके दरबारी कवि थे, ठीक है। तो ये किसके दरबारी कवि थे? महेंद्र पाल प्रथम, महेंद्र वर्मन प्रथम, दंतिदुर्ग या फिर हर्षवर्धन। तो ये जो थे ये महेंद्र पाल प्रथम के जो है दरबारी कवि थे, ठीक है ना। तो जो ये राजशेखर हैं ये महेंद्र पाल प्रथम के दरबारी कवि थे। इसके अलावा राजशेखर जो है और ये प्रतिहार वंश के राजा थे महेंद्र पाल प्रथम, ये भी आप याद रखना कि प्रतिहार वंश के राजा महेंद्र पाल प्रथम के दरबारी कवि थे, ठीक है। पाल देख के आप लोग ये मत सोचना कि ये पाल वंश के हैं। तो राजशेखर जो है कन्नौज के प्रतिहार वंश के राजा महेंद्रपाल प्रथम के दरबारी कवि थे। राजशेखर की कुछ अन्य रचनाएं हैं, ये भी आप याद रखना। काव्य मीमांसा तो है ही इनकी रचना। इसके अलावा आप बाल रामायण, कर्पूर मंजरी भी याद रखेंगे। एक और यहाँ पे लिखा है विद्धसाल भज्जिका, तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है ना। बाल रामायण, कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा, विद्धसाल भंजिका भज्जिका, ये सभी राजशेखर की राम जो है रचनाएं हैं और ये महेंद्रपाल प्रथम के दरबार में रहते थे जो कि प्रतिहार वंश का राजा था, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं question नंबर थर्टीन की ओर। थर्टीन में देखिए क्या question दिया है। थर्टीन में आपका दिया है कि किस राज्य का प्राचीन नाम प्रागज्योतिषपुर है। तो प्रागज्योतिषपुर किस राज्य का प्राचीन नाम है? असम का है, उड़ीसा का है, बिहार का है या फिर गुजरात का है? तो प्रागज्योतिषपुर जो है ये प्रागज्योतिष नाम जो है महाभारत में जो है मिलता है, असम का नाम शायद महाभारत में मिलता है, रामायण में मिलता है, तो कंफ्यूज है, ठीक है ना। आपको बत, जो है कमेंट में बता दिया जाएगा। असम का जो अन्य नाम है वो है आपका कामरूप। तो कामरूप भी आप याद रखेंगे और प्रागज्योतिषपुर, ये दोनों किसका नाम है? ये नाम है असम का, ठीक है ना। तो प्रागज्योतिषपुर और कामरूप ये दोनों नाम कहाँ किसके हैं? तो ये जो है आपके असम के नाम हैं, ठीक है। अब आपको देखिए question नंबर फोर्टीन में अभी आई, देखिए question नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। पृथ्वीराज रासो की कौन सी पुस्तक है? चंद्रबरदाई, सही है। शिशुपाल वध, माघ, किरातार्जुनीयम, राजशेखर, गीत गोविंद, जयदेव। तो गीत गोविंद तो जयदेव की है, लेकिन ये जो है राजशेखर की पुस्तक अभी आपको बताई गई, तो उसमें तो किरातार्जुनीयम नहीं बताया गया, ठीक है ना। तो किरातार्जुनीयम किसकी पुस्तक थी? ये थी आपकी भारव की, ठीक है।
और राजशेखर की एक पुस्तक यहाँ पे लिखी गई है, वो आपकी बाल रामायण। इसके अलावा दो तीन पुस्तकें आपको अभी अभी बताई गई हैं, ठीक है ना। तो ये आपका, और ये भी सही है, ये विशिषपाल वध का मार्ग है, पृथ्वीराज रासो की चंद्रबरदाई है, तो लेकिन किरातार्जुनीयम जो है वो है भारवि की, ये भी याद रखना, किरातार्जुनीयम भी इंपॉर्टेंट पुस्तक है, ये भी आपसे पूछा जाता है। ओके, पृथ्वीराज रासो तो हमेशा पूछा ही गया है, ये भी आपको पता ही होगा। फिफ्टीन नंबर में देखिए, कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? तो कोणार्क का सूर्य मंदिर आपको पता ही होगा किसने बनवाया था, नरसिंह देव वर्मन ने बनवाया था इसको, ठीक है ना। और ये किस वंश के राजा थे? तो ये थे आपके गंग वंश के राजा, ठीक है। तो ये भी याद रखना कि गंग वंश के शासक थे नरसिंह देव वर्मन, और इन्होंने जो है कोणार्क का सूर्य मंदिर बनाया था, और यह मंदिर जो है पूरी उड़ीसा में स्थित है। इसे ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है। ये question आपसे पूछा भी, ये बहुत बार पूछा गया है कि ब्लैक पैगोडा जो है किस मंदिर को कहा जाता है। जनरल नॉलेज में ये question बहुत बार पूछा जाता है, तो याद रखना कोणार्क का सूर्य मंदिर ही ब्लैक पैगोडा है। ये पूरी पूरी उड़ीसा में है और इसको गंग वंश के शासक नरसिंह देव वर्मन ने बनवाया था, ठीक। अगला question देखते हैं, question नंबर सिक्सटीन की ओर। तो सिक्सटीन में क्या है कि कौन सा संस्थापक सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो ये आपका प्रतिहार वंश, तो प्रतिहार वंश का शासक जो है संस्थापक कौन था? नागभट्ट प्रथम, ये तो सही है, ठीक है। गढ़वाल वंश का जो संस्थापक था वो था चंद्रदेव, ये भी सही है। चौहान वंश का जो संस्थापक था ये था वसुदेव, ये भी सही है। चंदेल वंश के संस्थापक का नाम नन्नुक था, ये भी सही है। परमार वंश की संस्था स्थापना किसने की थी? वो थे उपेंद्र अथवा कृष्णराज। कहीं पे ऑप्शन में आपको उपेंद्र मिलेगा, कहीं पे आपको कृष्णराज मिलता है, तो ये आप नाम याद रखना, ठीक है ना। तो परमार वंश के ये भी सही है। सेन वंश का संस्थापक कौन था? तो सामंत सेन, ये भी सही है। सोलंकी वंश का संस्थापक कौन था? तो ये जो है मूलराज प्रथम, ठीक है ना। तो ये जो सारे ऑप्शन है ना, ये सब के सब सही है। तो मैंने यहाँ पे इसलिए लिखा था क्योंकि जो है आपको पता हो कि इसके संस्थापक कौन है, तो इसको जो है आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि संस्थापक अधिकतर आपसे एक आध question जरूर पूछ लिया जाता है। तो ये सारे जो है आपके आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, और वीडियो आप लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, और जो भी question पूछेगा अगर उनका कमेंट कर देंगे या फिर आपको वीडियो लगा अच्छा लगा हो तो उसका कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।